ये cordless multi head power tool है और एक ही मेन फ्रेम में आप अलग अलग हेड्स को इस्तेमाल करके इससे विभिन्न उपयोगों में ले सकते हैं। काफ़ी सस्ती कीमत पर ये अमेजन पर उपलब्ध है। Cordless multi head power tool का पैकेज हमें कुछ इस तरह से रिसीव हुआ था। चलिए हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे कि जो पैकेज है उसमें कुछ इस तरह के बॉक्स हमें रिसीव हुए हैं। मैं एक बॉक्स आपको खोलकर दिखाता हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे इस बॉक्स में हमारा जो cordless multi head power tool है उसका इंस्ट्रक्शंस मैनुअल जो है वो दिया गया है। और साथ ही आप देखेंगे कि इसी बॉक्स में हमें हमारे cordless multi head power tool का मेन फ्रेम भी मिल जाता है। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसमें ब्रशलेस मोटर का इस्तेमाल किया गया है और नीचे साइड आपको बैटरी अटैच करनी होती है। तो इस तरह से ये मेन फ्रेम हो गया। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप अलग अलग टूल्स खरीदेंगे तो उनका प्राइस काफ़ी ज़्यादा आपको पड़ेगा। एक ही टूल लगभग फाइव थाउजेंड से एट थाउजेंड के बीच में मिलता है। तो ये जो multi head power tool है ये आपको काफ़ी सस्ता पड़ जाएगा। सभी आपके अटैचमेंट भी आपको मिल जाएंगे। मैंने पैकेज से सभी बॉक्स निकाल लिए हैं। अब मैं इस multi head power tool के सभी बॉक्स खोलकर आपको दिखाता हूँ। जैसा कि आपने सबसे पहले देखा था, ये इसका मेन फ्रेम है जिसका M R P five thousand three hundred ninety nine है, लेकिन ये आपको एटीन हंड्रेड के लगभग में ही मिल जाएगा। इस multi head power tool के मेन फ्रेम को आप देखेंगे तो इसमें रबर ग्रिपिंग है और इसमें ब्रशलेस मोटर का इस्तेमाल किया गया है। यहाँ पर इसका शाफ्ट आप देख पाएंगे। मल्टी हेड अटैचमेंट को लॉक और अनलॉक यहाँ से आप करेंगे। यहाँ पर आप cheston की ब्रांडिंग भी देख पाएंगे। नीचे साइड आपको बैटरी अटैच करनी होती है और इस मेन फ्रेम का वेट भी काफ़ी कम है और इसकी मोटर जो है वो काफ़ी पावरफुल है। यहाँ पर सबसे पहले हमारा जो मेन फ्रेम है वो हमने देख लिया है। अब हम इसकी बैटरी को देखते हैं। बैटरी अलग-अलग वेरिएंट में आती है। ये three thousand M A H capacity वाली है, six thousand seven hundred ninety nine इसकी एम आर पी है, लेकिन ये आपको लगभग टू थाउजेंड की पड़ जाएगी। यहाँ पर ये multi head power tool मुझे twelve thousand four hundred ninety nine का पड़ा था। ये जो बैटरी है ये ट्वेंटी वन वोल्ट वाली है, फाइव एस बैटरी पैक होता है, यानी फाइव सेल सीरीज में लेके ये बैटरी पैक बनाया जाता है। इस बैटरी पैक को चार्ज करने के लिए दो तरीके हैं। एक तो पिन से आप यहाँ से चार्ज कर सकते हैं, दूसरा इसका चार्जर जो है उसमें इसे कनेक्ट करके चार्ज कर सकते हैं। मेन फ्रेम से जब आप बैटरी अटैच कर देंगे फिर भी ये ऑन नहीं होगा, क्योंकि जब तक इसमें कोई भी आप हेड जो है वो अटैच नहीं करेंगे तब तक ऑन नहीं होता है। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर इस बॉक्स में इसका चार्जर है और चार्जर को भी हम देख लेते हैं किस तरह का चार्जर हमको मिलता है। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि दूसरे चार्जर जो होते हैं वो वन एम्पियर तक की ही चार्जिंग देते हैं, लेकिन ये फास्ट चार्जिंग देता है। टू एम्पियर की चार्जिंग जो है इससे आउटपुट होती है और काफ़ी जल्दी आपके बैटरी पैक को ये चार्ज कर देगा। चलिए इस तरह से आपने यहाँ पर बैटरी और चार्जर देखा। अब हम इसके जो हेड्स हैं उन्हें देखेंगे। सबसे पहला हेड मैं आपको दिखाना चाहूँगा, इसका M R P six thousand ninety nine है और ये इसका हैमर हेड है। यहाँ पर हैमर के साथ साथ ये नॉर्मल drilling में भी काम आ सकता है। तो इस तरह का जो हेड अटैचमेंट है ये आपको मिलता है। मैं इसे नज़दीक से आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे हमारा जो हैमर हेड है उसमें दो सेटिंग्स के लिए एक नॉब दी गई है और यहाँ पर आप देखेंगे मैक्स ड्रिल कैपेसिटी 26 mm इसमें लिखी हुई है और यहाँ से आप ड्रिल बिट जो है उन्हें कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर ये हमारे मेन फ्रेम के साथ कनेक्ट होता है। चलिए मैं इसे मेन फ्रेम में कनेक्ट करके आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर इस तरह से हम मेन फ्रेम में इसे कनेक्ट कर सकते हैं और इसके बाद इसे हमें लॉक कर देना है। लॉक होने के बाद अब हमारा ट्रिगर स्विच प्रेस करेंगे तो ये जो है रोटेट करने लगता है। इस तरह से आप इससे हैमरिंग और साथ ही drilling कर सकते हैं। यहाँ पर हमारा जो मेन फ्रेम है उसकी मोटर की स्पीड को भी आप कंट्रोल कर सकते हैं, ये जो फंक्शन बटन है इसे प्रेस करके। पहले मोटर मिनिमम स्पीड में थी, अब मीडियम में है और मैं इसे मैक्सिमम में करके आपको स्पीड टेस्ट कराता हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे ये जो रेड लॉक बटन है इसे रोटेट करके आप drilling जो है अब वो कर सकते हैं। अभी हम हैमरिंग और drilling में थे, अब हम खाली drilling में हैं। मोटर की स्पीड को भी आप अपने अनुसार सेट कर सकते हैं। चलिए इस अटैचमेंट को अब हम निकालते हैं। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप कॉर्डलेस हैमर टूल लेंगे तो वही आपको लगभग सेवन या एट थाउजेंड का पड़ेगा। अब हम इस multi head power tool का दूसरा अटैचमेंट देखते हैं। इसका M R P two thousand ninety nine है और ये ड्रिल प्लस ड्राइवर है। आप इस अटैचमेंट का इस्तेमाल करके वुड या स्टील में drilling कर सकते हैं। साथ ही आप एक स्क्रू ड्राइवर की तरह भी इस अटैचमेंट को यूज़ कर पाएंगे। यहाँ पर आप देखेंगे cheston की इसमें भी ब्रांडिंग है। इसमें आप देखेंगे कि ड्राइवर की अलग-अलग टॉर्क सेटिंग 25 तक दी गई है। यहाँ पर आप देखेंगे 32 एन एम तक का टॉर्क ये जनरेट कर सकता है। 10 एम एम की ड्रिल बिट्स इसमें अटैच होती हैं। यहाँ पर अलग-अलग दो स्पीड्स भी आप सेट कर सकते हैं। इस तरह से इस अटैचमेंट को अब हम अपने मेन फ्रेम में अटैच करते हैं तो आप देखेंगे बड़ी आसानी से ये अटैचमेंट जो है अटैच हो जाते हैं। अब हम ट्रिगर स्विच प्रेस करते हैं तो हमारी जो drilling है वो हम कर पाएंगे। यहाँ पर स्पीड की दो सेटिंग्स हैं। वन नंबर पे स्पीड जो है वो कम रहती है और टू नंबर पे स्पीड जो है वो ज़्यादा रहती है। तो इस तरह से आप देखेंगे मेन फ्रेम की मोटर की भी आप स्पीड को फंक्शन बटन से कंट्रोल कर सकते हैं। तो यहाँ पर दो तरह से आप इसकी जो स्पीड है उसे कंट्रोल कर पाएंगे। यहाँ पर रिवर्स और फॉरवर्ड डायरेक्शन को आप कंट्रोल कर सकते हैं। इस तरह से आपने ये ड्रिल प्लस ड्राइवर अटैचमेंट देखा। ये अटैचमेंट भी आपके काफ़ी उपयोग में आएगा। अब हम नेक्स्ट अटैचमेंट देखते हैं। यहाँ पर नेक्स्ट हेड जो है इसका 2899 का है और इस हेड अटैचमेंट में हमें क्या मिलता है ये आप देख पाएंगे। यहाँ पर आप देखेंगे इसमें हमें एक प्रेशर वाशर मिलता है, cheston की ब्रांडिंग है। ये एक तरह की क्लीनिंग machine है। यहाँ पर इससे जो वाटर है वो 2.4 लीटर पर मिनट की स्पीड से बाहर निकलता है। 3 एम पी ए तक का ये प्रेशर जो है वो क्रिएट करता है। इस तरह से इसे हम अपने मेन फ्रेम के साथ अटैच कर लेते हैं। इस अटैचमेंट के साथ और भी एसेसरीज आती है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर एक एक्सटेंशन रॉड जो है वो हमें साथ में मिलती है, जिसे हम आगे इस तरह से अटैच कर पाते हैं। इसके अलावा कुछ और एसेसरीज हमें साथ में ही मिली है, जिसमें कुछ नोजल्स हैं और साथ ही कुछ इसके इनलेट पाइप के अटैचमेंट हैं, जिनको मैं अभी आपको कैसे यूज़ करना है के बारे में जानकारी दे देता हूँ। यहाँ पर वाटर इनलेट के ही ये कनेक्टर्स हैं, जिसमें ये ब्लैक पार्ट आपका डायरेक्ट इस तरह से कनेक्ट हो जाएगा और जो वाटर पाइप है वो हमें यहाँ पर इस तरह से इसे ओपन कर लेना है और यहाँ पर अटैच करने के बाद ऊपर से ये इस तरह से लॉक कर देना है, जिससे कि वाटर पाइप जो है वो हमारा अटैच हो जाएगा और ये नीचे साइड प्रेस होता है तो इसे नीचे साइड प्रेस करके और इस तरह से हम अटैच कर देंगे, जिसके बाद इसे हम प्रेशर वॉशर की तरह यानी क्लीनिंग machine की तरह उपयोग कर पाएंगे। यहाँ पर ये नोजल्स है जो कि एक 40 डिग्री है और एक 0 डिग्री। यहाँ पर आप देखेंगे क्विक कनेक्टर है जिसे आप इस तरह से पीछे को प्रेस करके इन नोजल्स को कनेक्ट कर पाएंगे, जिसके बाद आप क्लीनिंग machine की तरह इस प्रेशर वॉशर को यूज़ कर पाएंगे। तो यहाँ पर ये अटैचमेंट भी हमने देख लिया। अब हम यहाँ पर नेक्स्ट अटैचमेंट जो है वो देखेंगे। इसे मैं साइड में रख देता हूँ। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये सभी अटैचमेंट जो हैं बड़ी आसानी से हमारे मेन फ्रेम के साथ कनेक्ट हो जाते हैं। और नेक्स्ट अटैचमेंट का आप प्राइस देखेंगे twenty six hundred ninety nine rupees है और इसमें हमें क्या मिलता है ये भी आप देख पाएंगे। तो यहाँ पर पैकेज जो है उसे मैंने खोल दिया है और इसके अंदर हमारा चेनसॉ अटैचमेंट है। यहाँ पर इसके स्पेसिफिकेशंस आप देखेंगे, 4 इंची गाइड बार है और चेन स्पीड है 7 मीटर पर सेकेंड, आरपीएम है 4000। यहाँ पर इस अटैचमेंट को आप अपने मेन फ्रेम में कनेक्ट कर सकते हैं। इससे जो पेड़ों की डालें हैं उनको हम काट सकते हैं, जो पतली डालें होती हैं, और इस तरह से ये ओपन होता है। जब डाल करता है तो ये हेड जो है ऊपर साइड का ये ओपन हो जाता है। यहाँ पर इस अटैचमेंट को भी हम अपने मेन फ्रेम में लॉक कर देते हैं और अब मैं इसे चला कर आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे इस तरह से ये चलती है और ये जो अटैचमेंट है इस अटैचमेंट के साथ कुछ एसेसरीज भी साथ ही आती है, जिसमें आप देखेंगे एक स्क्रू ड्राइवर आपको जो कि डुअल साइड वाला होता है वो मिलता है। एक चैन जो है इसकी उसको लुब्रिकेट करने के लिए यहाँ पर प्लास्टिक की ये छोटी सी बोतल दी गई है और इस बोतल में आप लुब्रिकेंट जो है वो ले सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे एक सॉकेट पाना है जिसका आप इसकी चैन को एडजस्ट करने में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये जो एसेसरीज है ये हमें साथ में ही मिलती है। चलिए अब हम अपने मेन फ्रेम से चेनसॉ अटैचमेंट जो है उसे निकाल देते हैं और नेक्स्ट अटैचमेंट जो है उसे देखते हैं। तो यहाँ पर नेक्स्ट बॉक्स जो है इसे अब हम ओपन करने वाले हैं। यहाँ पर इसका M R P twenty eight hundred ninety nine rupees दिया गया है। चलिए इस बॉक्स को भी हम खोलते हैं और देखते हैं इसमें हमें कौन सा हेड अटैचमेंट मिलता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये जो हेड अटैचमेंट है ये angle grinder हेड अटैचमेंट है। इसमें 125 mm का ग्राइंडिंग स्टोन जो है उसे आप यूज़ कर सकते हैं। 8000 आरपीएम की स्पीड है। यहाँ पर आप देखेंगे कि इस तरह का ये अटैचमेंट जो है इसको आप मेन फ्रेम में लगाकर angle grinder की तरह अपने टूल को यूज़ कर पाएंगे। चलिए इसे मैं अटैच करता हूँ। मेन फ्रेम के साथ इस तरह से इसे हम लॉक कर देते हैं और अब मैं ट्रिगर स्विच प्रेस करता हूँ तो आप देखेंगे अब इसका जो हेड है वो angle grinder की तरह काम करेगा। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस angle grinder हेड अटैचमेंट के साथ हमें कुछ एसेसरीज भी मिलती है, तो इसे भी मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख पाएंगे कि इसके साथ में हमें ये तीन चीज़ें मिली हैं। एक तो ये हैंडल हो गया, तो अच्छे से स्टेब्लिश तरीके से हम इसे पकड़ सकते हैं। ये ओपनिंग टूल है और ये सेफ्टी गार्ड है। चलिए मैं सेफ्टी गार्ड और हैंडल को लगा के आपको दिखाता हूँ। इस सेफ्टी गार्ड को लगाने के लिए हमें पहले लॉक नट्स जो है इन्हें निकालना होगा, तभी हम इस सेफ्टी गार्ड को लगा पाएंगे। तो यहाँ पर एक स्पेंडल लॉक बटन है रेड कलर की, उसे हम प्रेस करके और लॉक नट्स को खोल सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर जो हमारा सेफ्टी गार्ड है उसे हम लगा पाएंगे। सेफ्टी गार्ड में एक स्क्रू दिया है, इसे आपको टाइट कर लेना है। जिस डायरेक्शन में आपको रखना है वहाँ पे सेट करने के बाद आप इसे टाइट कर सकते हैं। इसके बाद लॉक नट्स जो हैं उन्हें आप लगा पाएंगे और यहाँ पर इस तरह से आप ये अटैचमेंट जो है उसे सेफली यूज़ कर पाएंगे। अच्छा, यहाँ पर इसका जो ये ऑक्सिलरी हैंडल है इसे भी मैं आपको लगा कर दिखा देता हूँ। इस तरह से आपको इसे भी लगा लेना है। तो ये पूरा आपका एक अच्छा सा angle grinder, वो भी कॉर्डलेस वाला बन जाता है। यहाँ पर केवल ये एक ही डायरेक्शन में रोटेट करेगा, दूसरी डायरेक्शन में रोटेट नहीं करेगा। तो इस तरह से आप इस अटैचमेंट के द्वारा angle grinder जो है उसकी तरह इस मल्टी टूल को यूज़ कर पाएंगे। इस अटैचमेंट को मैंने निकाल दिया है। अब मैं नेक्स्ट अटैचमेंट जो है वो आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे ये नेक्स्ट बॉक्स है और इसमें एमआरपी जो है एटीन हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज़ लिखा हुआ है। चलिए इसे हम खोल कर देखते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे कि इसमें जो हमें हेड अटैचमेंट मिलता है वो एक multipurpose ऑसिलेटिंग टूल हेड है। यहाँ पर cheston की ब्रांडिंग आप देख पाएंगे और ये जो हेड अटैचमेंट है इसकी ऑसिलेटिंग फ्रीक्वेंसी 21,000 आईपीएम और मूवमेंट 3 डिग्री है। यहाँ पर आप डिटेल देख पाएंगे। यहाँ पर ये जो प्लास्टिक पार्ट है इसे इस तरह से पीछे को खींचने पर यहाँ पर गैप बनता है जिसमें हम सॉ ब्लेड्स या दूसरे अटैचमेंट जो है उन्हें लगा पाते हैं। चलिए इसे हम अपने मेन फ्रेम में लगाते हैं। इस तरह से ये मेन फ्रेम में लॉक हो जाता है। यहाँ पर ट्रिगर स्विच प्रेस करने पे ये 3 डिग्री का मूवमेंट करता है और काफ़ी तेज़ी से ऑसिलेट करता है। चलिए इसमें और भी एसेसरीज आती है उसे हम देखते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे इसमें काफ़ी सारी एसेसरीज है, जैसे ये सैंडिंग पेपर पैड है और कुछ सॉ ब्लेड्स हैं। तो यहाँ पर ये एक तरह का सॉ ब्लेड है जिसमें आप देखेंगे दांते बने हुए हैं। तो ये जो सॉ ब्लेड अटैचमेंट है ये भी उसी हेड में लग जाएगा। दूसरा अटैचमेंट आप देखेंगे ये स्टेनलेस स्टील सॉ ब्लेड है, ये अटैचमेंट भी हमारे हेड में लग जाता है। इन दोनों अटैचमेंट को लगाकर हम वुड या प्लास्टिक की कटिंग कर सकते हैं। यहाँ पर ये सैंडिंग का अटैचमेंट है, तो इसे मैं लगाकर अभी आपको दिखाता हूँ। ये सैंड पेपर है जो कि हमारे सैंडिंग अटैचमेंट पे चिपक जाते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे वॉलक्रो की तरह इसमें चिपकने वाले पैड्स हैं और ये आसानी से हमारे सैंडिंग अटैचमेंट के साथ चिपक जाते हैं। यहाँ पर ये जो सैंडिंग पेपर हैं इनमें 120, 80 और 60 के जो सैंडिंग पार्टिकल्स हैं वो लगे हुए हैं। तो ये अलग-अलग तरह की सैंडिंग करने में हमें इस्तेमाल में आएंगे। यहाँ पर आप देखेंगे ये इस तरह से हमारे हेड अटैचमेंट में चिपक जाते हैं। मैं इसे थोड़ा सा आपको नज़दीक से अभी दिखाता हूँ कि इसमें जो आप देखेंगे कुछ इस तरह के रुएँ से होते हैं और ये इसको वॉलक्रो कहते हैं। और ये हमारे जो सैंड पेपर है ये हमारा इसके हेड के साथ यहाँ पर चिपक जाता है इस तरह से। और इसे हम जब ऑसिलेटिंग टूल में लगाएंगे इस तरह से पीछे को खींचना है और ये जो अटैचमेंट है ये हमारा ऑसिलेटिंग टूल हेड में लग जाएगा। इसके बाद आप देखेंगे इस तरह से मैं ट्रिगर प्रेस करता हूँ तो ये काफ़ी तेज़ी से वाइब्रेट करता है। इसकी वाइब्रेटिंग फ्रीक्वेंसी 21,000 है और यहाँ पर 3 डिग्री का मूवमेंट है, तो इससे हम अच्छे से सैंडिंग जो है वो कर सकते हैं। इसी तरह से दूसरे अटैचमेंट जो है, 100 अटैचमेंट है ये कटिंग के लिए, इनको भी आप इसमें इस तरह से अटैच कर सकते हैं और जिसके बाद आप कटिंग जो है वो कर सकते हैं। प्लास्टिक या वुड में कटिंग जो है इनसे की जाती है। इसी तरह का एक और कटिंग अटैचमेंट है, उसे भी मैं अभी आपको लगा कर थोड़ा सा दिखाऊंगा। अच्छा, जहाँ पे हमारा जो angle grinder है, angle grinder या कटर वो नहीं पहुँचता है, वहाँ पे ये अटैचमेंट जो है ये काम कर सकते हैं। ज़्यादातर इस ऑसिलेटिंग टूल का इस्तेमाल wood cutting, house wiring, house water pipeline fitting में करते हैं। तो ये ऑसिलेटिंग जो मल्टी टूल हेड है इसका भी आपने इस्तेमाल देखा। अब हम नेक्स्ट बॉक्स जो है उसमें देखेंगे कि हमें कौन सा इसका हेड अटैचमेंट मिला है। तो यहाँ पर बॉक्स को मैं आपको दिखाता हूँ। इस अटैचमेंट का एमआरपी है twenty one hundred ninety nine rupees. चलिए बॉक्स को खोलते हैं और देखते हैं कि इसमें हमें किस तरह का हेड अटैचमेंट मिला है। तो यहाँ पर इसमें कर्व सॉ जो है वो हमें मिला है। ये अटैचमेंट भी काफ़ी यूज़फुल है। cheston की ब्रांडिंग आप देख पाएंगे और यहाँ पर आप देखेंगे कर्व सॉ है 12.7 mm तक की मोटाई के जैसे वुड की प्लाई है उसको भी आप जो है डिज़ाइन कटिंग जो है वो कर सकते हैं, जैसे कर्व साइज़ में कटिंग। इस तरह से इसका जो ब्लेड है वो अप डाउन मूवमेंट में मूव करता है और बिल्कुल ये आरी की तरह है। इस तरह से इसको आप ऊपर करेंगे तो ब्लेड जो है इसमें लॉक हो जाता है। यहाँ पर बॉक्स में हमें इसका ब्लेड भी मिला है। मैं ब्लेड को अब अटैच करके आपको दिखाऊंगा। यहाँ पर आप देखेंगे ब्लेड कुछ इस तरह का है, ये लकड़ी काटने वाली आरी की तरह है। तो इससे प्लाईवुड वगैरह में आप कटिंग जो है वो कर सकते हैं और इस तरह से ब्लेड जो है वो अटैच हो जाता है। इसके बाद आप देखेंगे वो लॉक जो है हमें छोड़ देना है और ये ब्लेड जो है लॉक हो जाएगा। अब इस अटैचमेंट को हम अपने मेन फ्रेम में कनेक्ट करेंगे। यहाँ पर आप देखेंगे इस तरह से ये हमारे मेन फ्रेम में कनेक्ट हो जाएगा और इसके बाद हम मेन फ्रेम में अटैचमेंट को लॉक कर देंगे। यहाँ पर आप देखेंगे इस तरह से ट्रिगर स्विच प्रेस करने पे ये आगे पीछे मूवमेंट करता है, जिससे हम कटिंग जो है वो बड़ी आसानी से कर पाएंगे। तो ये जो कर्व सॉ हेड अटैचमेंट है ये भी काफ़ी यूज़फुल है वुडन वर्क के लिए। जैसे अगर आपको किसी प्लाई की प्रीसाइज कटिंग किसी कर्व में या किसी डिज़ाइन में करनी है तो इसके द्वारा आप बड़ी आसानी से वो काम कर पाएंगे। ये cordless multi head power tool जो है 7 अलग-अलग हेड अटैचमेंट के साथ आता है और इन्हें आप अमेजन से अलग-अलग भी परचेज कर सकते हैं। परचेज लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। आज के वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, have a nice day.